नमस्कार मैं आचार्य बिनोत भरद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ आज एक सुन्दर सा कारिक्रम लेके आया हूँ जो लोग कर्ज के नीचे दबे हुए है आप तो तमाम प्रयास करते ही हैं लेकिन फिर भी कर्ज मुक्ति नहीं हो पा रही है तो आज हम आपके लिए लेके आये हैं गणपती का एक चमतकारी मंत्र जो कर्ज से दिलाएगा मुक्ति लेकिन इसके पहले आप लोगों को जनकारी दें यदि आप हमसे किसी भी प्रकार्शे प्रश्न लेना चाहते हैं तो आप जाएं www.ashto.com पे वहां पे आप अपने प्रश्नों क आपको लिख दें हम एक उत्तर देंगे एक उपाय देंगे आपके जीवन में कल्यानकारी शिद्ध होगा यदि आप वहां से फून से बात करना चाहते हैं तो आपका श्वागत है अब हम आपको जानकारी देना चाहते हैं कि गणपती भगवान का वह चमतकारी मंत्र कैसे किया जाए और इस अनुष्ठान को कैसे किया जाए कि आपके जीवन में जो कर्ज का बोज है वो दूर हो जाए क्योंकि मनुष्य के जीवन में जब कर्ज की सिति आती है एक जगा से कर्ज लेता है वो अभी चुकता नहीं हुआ होता है कोई ऐसी आपती आ जाती है दूसरी जगा से ले लेना पड़ता है एक तरह से कर्ज की बाढ़ आ जाती है बहुत जगा तो देखा जाता है कि व्यक्ति ऐसा दब जाता है कि दो तीन पीड़ियां उस कर्ज को देने में अक्षम हो जाती है ये कर्ज निश्चित रूप से हमारे जीवन के लिए कंटक बन जाता है हम ना खुल करके अपने जीवन का आनंद ले पाते हैं ना खुल करके पैसा खर्च कर पाते हैं ना अपने बच्चों के लिए कुछ जोड़ पाते हैं तमाम प्रकार से दिक्कतें हमारे जीवन में बंती चली जाती हैं तो सास्त्रों में कहा गया है कि भगवान बिग्न बिनायक की कृपा से इस कर्ज के बोज को दूर किया जा सकता है क्योंकि भगवान बिग्न बिनायक मंगल मूर्ती है कोई भी कार्य यदि आप शंपन करते हैं तो सबसे पहले गणेश आए नमा लिखते हैं क्यों लिखते हैं क्योंकि उन कार्यों में बिग्नबाधा ना आए परंत भगवान गणेश को रिण हरता भी कहा गया है सास्त्रों में रिण का हरन कर लेते हैं मतलब कर्ज को समूल नश्ट कर देते हैं आपके अंदर आपके ब्रेन में आपके मन में आपके मस्तिक में आपके सरीर में ऐसी पावर ले आते हैं, ऐसी उर्जा ले आते हैं, कि आप अपने पूरी उर्जा से काम करते हैं, और कर्ज का बोश हट जाता है, तो आज हम आपको सुंदरता नियम बताएंगे, यह कारिक्रम आप बुधवार को करें, प्राता काल भी आप संपन कर सकते हैं और गोधूल काल मतलब सुर्य अस्थ से आधा गंटा पहले और आधा गंटा बाद इस टाइम में भी आप इस कारी को कर सकते हैं वैसे ज्यादा अच्छा प्राता काल में होगा प्राता काल अश्नान आधि से निब्रित हो इसके बाद आप क्या लेंगे दूरुबा लेंगे पीला चावल लेंगे हलदी लेंगे गुड लेंगे फूल लेंगे एक दीपक बनाएंगे और पूरब की और मुक करके आप बैठ जाएंगे यदि अपने घर में बैठ रहे हैं तो यदि मंदिर में जा रहे हैं तो जिदर भगवान गनपती की मूर्ती है उसके सामने बैठ जाएं क्या कारी करना है गनपती की मूर्ती को पीले वस्त्र पे अस्थापित कर ले एक घी का दीपक आप लेकर के गनपती के सामने रख दे हल्दी चावल रोली धूप दीप में अपने नहीं भगवान गनपती के राइट हैंड शाइट पर रख दीजिएगा एक पीला पुस्प डाल करके और अब क्या करें अब आपको दूरुबा लेनी है दूरुबा में 28 गांठें आप जो बना लें उसमें चार दूरुबा दस दूरुबा ग्यारा दूरुबा ज ओम गंगणपत्याई रिण हरतायाई नमाहा फिर से मंत्र सुनिएगा ओम गंगणपत्याई रिण हरतायाई नमो नमाहा या किवल नमाही कह दीजिए ओम गंगणपत्याई रिण हरतायाई नमाहा इस मंत्र को 28 बार आप पाठ करें 28 बार में एक एक बार दूरुब की गां को उठाके भगवान गनपती के पर अरपन करें यह के गांठ आपके जीवन के तमाम प्रकार की रिनों को म।ो अब तरह से छुटकार दिलाएगी क्योंकि जब आप दुर्बा भगवान गनपती को अरपन करेंगे तो मन मस्तिक में ज सात्मकुरजा है दूर होगी आपके कार्यों की उर्जाएं दूर होगी जहां पे कार्य करते हैं वहां पे सफलताएं मिलेंगी तो आपके जिवन में अर्थ आएगा तो रिंड जल्दी खतम होगा आपके घर में एकता बनेगी मधूर्था आएगी फिर आप ग्रुबा और पुस्प आदि ले जाकरके दूसरे दिन गुरुवार के दिन मंदिर में डाल दें या आप जो नदी के पास एक छोटा ता घड़ा डालके होद के उसमें डालते जो लोटे में आपने पानी रखा इसमें हल्दी रखा है उसे बुधवार के दिन ब्यापारे प्रतिष्ठान में दुकान है दुकान में हर जगा आप छीटा करें वो जल हर व्यक्तियों के ऊपर भी छीटा कर दें इससे तमाम प्रकार की विग्णबाद हैं दूर होंगी और रिंड हरता भगवान गणपती आपके रिंड को दूर करेंगे आपके परिवार म उन्नती देंगे तो अंत में अपनी मुहर लगाईएगा गंगणपते नमा और इस कारिक्रम को सेर करिए हो सकता रिंड का बोज आपके उपर नहों इसलिए आपको हैसास नहों लेकिन जिसके जीओने रिंड का बोज होता है वो ना सो पाता है ना तो जग पाता है ना कि जीवन में पुन्यवन करके उसके जीवन को एक तरह से महका दे आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार